क्योंकि भाई देखो, एक सही coaching में जाना लाइफ चेंजिंग डिसीजन हो सकता है। तो भाई तुम जब जिस भी coaching में जा रहे हो, अब तुम्हें जिस भी बैच में हो, तुम्हें जो फैकल्टीज मिल रही हैं, तीनों सब्जेक्ट की फैकल्टीज सिर्फ एवरेज नहीं होनी चाहिए, बहुत शानदार होनी चाहिए। मतलब तुम्हें तीनों सब्जेक्ट की फैकल्टीज का समझ में आ रहा है, जो वो समझा रहे हैं तुम समझ पा रहे हो, वो ध्यान दे रहे हैं, प्रॉपरली डाउट डिस्कस वगैरह सब कुछ हो रहा है। अगर एक भी अगर एक भी सब्जेक्ट की फैकल्टी कमजोर है, या फिर मान लो तुम्हें उस फैकल्टी का समझ में नहीं आ रहा है, तो वो तुम्हारा रैंक के साथ साथ सिलेक्शन भी खराब कर देगी। तो हमें दो सब्जेक्ट में अच्छी फैकल्टी नहीं चाहिए, तीनों के तीनों सब्जेक्ट में फैकल्टीज अच्छी होनी चाहिए। अगर मान लो तुम किसी coaching में हो, मान लो तुम्हें दो सब्जेक्ट में अच्छी फैकल्टी मिल गई भाई, तीसरे सब्जेक्ट मान लो फिजिक्स समझ में नहीं आ रही, फिजिक्स में नहीं मिली, तो उस केस में तुम क्या कर सकते हो, ये मैं तुम्हें वीडियो के एंड में बताऊंगा। हाँ, पर मान लो तुम जिस coaching में हो उसमें तुम्हें एक एक सब्जेक्ट में तो भाई बहुत अच्छे टीचर मिल गए, सबको समझ में आ रहा है, पर बाकी के दो सब्जेक्ट समझ में नहीं आ रहे, भाई coaching चेंज कर लो। ये तीन सब्जेक्ट का खेल है, चाहे आई I T हो चाहे मेडिकल हो, तुम्हें तीनों में परफॉर्म करना है। अगला पॉइंट, सेवेंथ पॉइंट, जो इसी पॉइंट से रिलेटेड है, भाई फैकल्टी अच्छी तो होनी चाहिए, साथ में यह भी पता करो कि भाई इस coaching में how often faculties change. ऐसा तो नहीं है भाई कि फैकल्टीज भाई बीस सेशन में बदल जाती है। भाई ऐसी कोचिंग्स को हर हालत में अवॉइड करना है जहां पे सेशन के बीच में ही फैकल्टी चेंज हो जाती है, क्योंकि जब आप एक फैकल्टी से पढ़ते हो तो भाई एक आध महीने का टाइम लगता है उस फैकल्टी से कनेक्ट करने में, उसको समझने में, फिर एक कनेक्शन सा बन जाता है फैकल्टी और स्टूडेंट के बीच में। वो फैकल्टी फिर ध्यान रखती है कि भाई अगले दो साल में वो तुम्हारी तैयारी करे और तुम्हें सिलेक्शन तक लेके जाए। उसका काम सिर्फ पढ़ाना नहीं है, वो तुम्हें पूरे दो साल तुम्हारे गाइड होते हैं। तो ऐसी coaching को प्रेफर करो जहां पे फैकल्टीज शायद ही कभी चेंज होती हो। अगर तुम्हें कोई coaching पता है जहां पे हर कभी फैकल्टी चेंज हो रही है, भाई साल में दो बार फैकल्टी चेंज हो गई, तीन बार हो गई, उन coaching को अवॉइड करना। एट्थ पॉइंट, पता करो तुम्हारे जो क्लासरूम में जो आवर्स है जिसमें तुम्हें पढ़ाया जाएगा, तुम्हारे classroom hour teaching per week कितनी है, ये बैलेंस्ड होना चाहिए। Somewhere around eighteen hours a week to twenty four hours a week. ना एटीन आवर्स से कम होनी चाहिए, ना ट्वेंटी फोर आवर्स से ज्यादा होनी चाहिए, इसके आसपास ही कहीं ना कहीं होनी चाहिए। अगर तुम वीकेंड बैच ज्वाइन करते हो तो मैं कहूंगा जनरली वीकेंड बैचेस को अवॉइड करो, ये बिजनेस की स्ट्रेटजी होती है। ऐसा नहीं है कि तुम बाकी पांच दिन स्कूल में जा रहे हो, सिर्फ दो दिन coaching है और तुम्हारी तैयारी हो जाएगी। जब coaching में टीचर पढ़ा रहा होता है तो वो पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी ही होती है, वो सब्जेक्ट को बिल्कुल बेस से उठाता है और तुम्हें JEE mains advance के लेवल तक लेके जाता है और उसमें टाइम लगता है। तो अगर भाई कहीं भी तुम्हें एटीन आवर्स से कम भाई टीचिंग मिल रही है एक वीक में, अवॉइड करो। वहां पर तुमको बनाया जा रहा है, बस तुम्हारा सिलेबस खत्म करने के लिए पढ़ाया जा रहा है, तुम्हें समझाया नहीं जा रहा, तुम्हें रैंक्स की तैयारी नहीं कराई जा रही। और यह भी ध्यान रखना भाई, क्लासेस एटलीस्ट वीक में चार दिन हो और ज्यादा से ज्यादा छह दिन हो। कई जगह क्या होता है भाई, बहुत ज्यादा पढ़ा देते हैं, दिन में रोज भाई छह के छह दिन बुलाते हैं या सात दिन बुलाते हैं, पांच पांच छह छह घंटे रोज पढ़ा रहे होते हैं। उन कोचिंग्स को भी अवॉइड करना है। सेल्फ स्टडी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हमको सफिशिएंट टाइम मिलना चाहिए खुद से क्वेश्चन सॉल्व करने का, पैकेजेस कंप्लीट करने का, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कंप्लीट करने का, नोट्स को रिवाइज करने का। बहुत सारी जगह, बहुत सी coaching में बहुत सारे टीचर्स क्या करते हैं भाई, वो जितना जो अलॉटेड टाइम होता है उसमें नहीं, वो एक एक सब्जेक्ट को भाई बहुत बहुत पढ़ाते रहते हैं। बच्चों को संडे को भी बुला के छह छह घंटे की क्लासेस लगाते हैं। भाई अगर वो ट्वेंटी फोर आवर से ज्यादा टीचिंग कर रहे हैं ओवरऑल तीनों सब्जेक्ट की मिला के, तो गड़बड़ है। उस coaching को भी ज्वाइन नहीं करना, तुम्हें लगेगा कि भाई तुम्हारा टीचर तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा टाइम दे रहा है, और हो सकता है उस टीचर को भी ऐसा लग रहा हो, पर वो लॉन्ग टर्म में तुम्हारा नुकसान ही कर रहा है। देखो मंथ में कभी कभार एक दो बार एक्स्ट्रा क्लासेस हो जाना ठीक है, पर अगर तुम्हारी हर वीक एक्स्ट्रा क्लासेस हो रही है तो भाई फिर उस टीचर में कोई कमी है। He doesn't know how to complete the syllabus in proper way in the right time, जो बहुत ज्यादा क्रूशियल है भाई I I T J E में सिलेक्शन के लिए। भाई अगली चीज भाई क्लासेस ना बैलेंस वे में होनी चाहिए। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई तुम्हें भाई एक दिन बुलाया और पाँच छह घंटे फिजिक्स ही पढ़ा दी, अगले दिन तुम्हें बुलाया पाँच छह घंटे मैथ्स पढ़ा दी, फिर एक दिन पूरी केमिस्ट्री पढ़ा दी। इस तरह से नहीं होना चाहिए। क्लासेस बैलेंस वे में होनी चाहिए, प्रॉपर वे में। भाई एक दिन में फिजिक्स केमिस्ट्री एटलीस्ट दो सब्जेक्ट तो एक दिन में होने चाहिए, और दो दो घंटे से ज्यादा की क्लासेस नहीं होनी चाहिए कंटिन्यूअसली। भाई कोई भी एक ही सब्जेक्ट पढ़ोगे तो बोर हो जाते हैं, हमारा दिमाग को चेंज चाहिए होता है। तो वीक में एटलीस्ट तुम्हें तीन चार बार तो तुम्हारा टीचर मिलना चाहिए उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का, ताकि तुमने जो भी पढ़ा है, जो भी डिस्कस करा है उसके डाउट, ताकि तुमने जो भी क्वेश्चन सॉल्व करे हैं, पढ़ा हुआ है, अगर नोट्स में कुछ डाउट है तो टीचर से जाके क्लैरिफाई कर पाओ। तो ऐसी चीज ना जनरली दिल्ली में होती है। दिल्ली में बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी कोचिंग्स हैं, तो भाई इस तरह की कोचिंग्स अवॉइड करना, क्लासेस बैलेंस्ड वे में होनी चाहिए। दिल्ली की कोचिंग से बात करिए तो अगला पॉइंट भी बता देता हूँ, पॉइंट नंबर टेन, इस तरह की कोचिंग्स अवॉइड करना भाई जहां पे बहुत सारे मार्केटिंग वाले और काउंसलर वाले बंदे बैठे होते हैं। जैसे तुम दिल्ली की कोचिंग्स में जाओगे, मैंने कहा कि यहाँ पे बहुत सारी छोटी छोटी बहुत सारी कोचिंग्स हैं, तो यहाँ पे रनर घूम रहे होते हैं कोचिंग से बाहर, वो पकड़ पकड़ के पेरेंट्स और स्टूडेंट्स को लेके आते हैं। फिर वहाँ पे एक काउंसलर बैठा होता है जो प्योर मार्केटिंग वाला बंदा होता है, वो हर एक पेरेंट्स से सेम बात बोलता है, वो एक्सपर्ट हो जाता है कन्विंस करने में लोगों को, और आपको भाई एडमिशन करा देता है। वहां पे भाई डेमो क्लासेस के लिए भाई फैकल्टी बैठे होंगे, बोल देंगे भाई फैकल्टी से हम मिलवाते हैं, वो फैकल्टी आपको पढ़ाएंगे, तीनों फैकल्टी आके कुछ कुछ पढ़ाएंगे दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट, आपको मजा आ जाएगा। अब देखो ऐसा है कि भाई कि उस फैकल्टी ने पंद्रह मिनट में तुम्हें क्या पढ़ाया उससे फैकल्टी को जज मत करो। वो वो चीज, वो डेमो क्लास वो हर स्टूडेंट को वो सेम दे रहा है, वो कोई एक बहुत अच्छी चीज तुम्हें बस पढ़ा दे रहा है, कोई चीज बता दे रहा है, तो कोई क्योंकि पंद्रह मिनट में तुम्हें कुछ अच्छा समझ में आ गया, कुछ सीखने को मिल गया, इससे तुम कंप्लीटली जज नहीं कर सकते। तो इस तरह की कोचिंग जो बहुत ज्यादा मार्केटिंग वगैरह डेमो क्लासेस वगैरह पर डिपेंड करती है, इनको भाई अवॉइड करो। इसके अलावा उन चीजों पर ध्यान दो जो चीजें मैंने तुम्हें अभी बताई है, पास्ट कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस वगैरह कैसा है, फैकल्टीज कैसी हैं। पॉइंट नंबर इलेवन, अगर पॉसिबल है तो स्कूल इंटीग्रेटेड प्रोग्राम को प्रेफर करना, क्योंकि भाई यहाँ पर बहुत ज्यादा फायदा हो जाता है, तुम्हें अलग से स्कूल नहीं जाना पड़ता और तुम्हें डमी स्कूल में भी एडमिशन नहीं लेना पड़ता। तो तुम भाई तुम अपने स्कूल में तुम्हारी बोर्ड्स वगैरह की भी तैयारी हो रही थी, बाकी सब्जेक्ट भी हो रहे होते हैं, और तुम्हारे स्कूल में ही तुम्हें I I T J E की फैकल्टी वगैरह आके तुम्हें पढ़ा देते हैं, तुम्हारी तैयारी करा देते हैं, तो इसमें टाइम बहुत बचता है, बच्चे की टेंशन खत्म हो जाती है। अगर पॉसिबल है गो फॉर it. हाँ, पर इसके साथ साथ बाकी सारे पॉइंट्स भी कंसीडर करने हैं भाई। अगला पॉइंट भाई, एक बैच में ना बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स नहीं होने चाहिए। जनरली फिफ्टी सिक्सटी स्टूडेंट्स बहुत होता है, इससे ज्यादा अगर हम कर देते हैं तो भाई टीचर किसी भी स्टूडेंट को पर्सनल अटेंशन नहीं दे पाता। यहाँ तक कि ये एक नेगेटिव पॉइंट है कोटा का कि वहां पर भाई तुम जाओगे तो लगभग सभी कोचिंग में तुम्हें एटलीस्ट सौ डेढ़ सौ स्टूडेंट तो मिलते ही हैं, तो भाई टीचर्स को बच्चों के नाम तक याद नहीं होते हैं। और मैंने कहा कि टीचर का काम सिर्फ पढ़ाना नहीं है, उसका काम है कंप्लीट गाइड की तरह दो साल उसका साथ, उसका मोरल सपोर्ट, उसका मोटिवेशन, सब कुछ बन के उसका सिलेक्शन करवाना, उसको उसके ड्रीम कॉलेजेस में भेजना। और भाई कई सिटीज में तो ऐसा है और आज भी चल रहा है कि कुछ बहुत पुराने टीचर्स बन के बैठे हुए हैं और वो एक एक क्लास में पाँच सौ पाँच सौ हजार हजार बच्चों को पढ़ाते हैं। अवॉइड करो। लास्ट पॉइंट भाई, उस coaching का पूरा सिस्टम कैसा है। जैसे कि मैंने कहा भाई फैकल्टी तो सबसे इंपॉर्टेंट होती है, सारे के सारे फैकल्टी, उसके अलावा भाई coaching का सिस्टम भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या तुम्हें भाई सही टाइम पे तुम्हारे पैकेजेस मटेरियल्स मिल जाते हैं, मतलब अगला टॉपिक स्टार्ट होने से पहले मिल जाना चाहिए। जनरली नई coaching में ये दिक्कत होती है, मटेरियल्स और पैकेजेस में बहुत सारी गलतियां होती है और बहुत लेट लेट आ रहे होते हैं बच्चों के पास। क्या तुम्हारा रेगुलरली क्लासरूम में डिस्कशन होता है? क्लासरूम में टीचिंग के साथ साथ कलेक्टिव डिस्कशन भी होना चाहिए। सिर्फ टीचर का काम मैंने कहा पढ़ाना नहीं है। अगर वो तुम्हें आके पढ़ाते जा रहे हैं, सिलेबस कंप्लीट करवाते जा रहे हैं, उससे तुम कुछ भी नहीं सीख रहे हो। उसके बाद क्या तुम्हें होमवर्क मिल रहा है, क्या वो टीचर ध्यान रख रहा है एटलीस्ट कि तुम्हारा होमवर्क हो रहा है नहीं हो रहा है, क्या तुम्हारे डाउट कलेक्टिवली क्लास में प्रॉपर एक होता है, ये क्लास का फॉर्मेट है कि हर क्लास की स्टार्ट में पिछली क्लास का होमवर्क डिस्कस होना चाहिए। अगर वो नहीं हो रहा है तो याद रखना सिर्फ तुम्हारा सिलेबस खत्म करा जा रहा है, तुम सीख कुछ भी नहीं रहे। और जैसे कि पता है रेगुलर इंटरवल्स में एग्जाम्स होने चाहिए, महीने में एटलीस्ट दो टेस्ट तो होने चाहिए। भाई अगला पॉइंट, अगर कोई नई coaching है तो भाई नई coaching ज्वाइन करने में बहुत डाउट आता है ना, तो भाई पता करो वो नई coaching किसने खोली है। जनरली भाई कोई फैकल्टीज मिलकर खोले हुए हैं, उन तीन फैकल्टीज का बैकग्राउंड क्या है, क्या वो लॉन्ग टर्म में उस coaching को सस्टेन करेंगे, क्योंकि नई coaching में सबसे ज्यादा दिक्कत होती है कि भाई उसके कॉलेज के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। हो सकता है कि बीच में ही वो बंद कर दे, उनके उतने एडमिशन ना हो पाए, या फिर जिन तीन फैकल्टीज ने मिलकर खोली उनके बीच में आपस में लड़ाई हो जाए और उस कारण से coaching बंद हो जाए, तो ये रिस्क होती है। पर इसको कंसीडर कर सकते हैं अगर वो तीनों के तीनों फैकल्टीज बहुत अच्छे हैं, उन्होंने पहले अच्छे ऑर्गेनाइजेशंस में काम करा हुआ है, उनके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं, तो इनको भी भाई कंसीडर कर सकते हो। पर रिस्क तो होती है नई coachings में, वेल एस्टेब्लिश्ड coachings में रिस्क थोड़ी सी कम है। तो देखो भाई जब भी कोई भी coaching ज्वाइन करनी है याद रखना है इन सारे पॉइंट्स को कंसीडर करना है, और तुम्हें किसी भी coaching में सारे के सारे पॉइंट्स तो सेटिस्फैक्टरी लेवल पे नहीं मिलेंगे, तुम्हें कहीं ना कहीं तो हर coaching में कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। हर coaching की अपने आप कुछ वही स्पेशलिटी होती है, कई चीज में वो अच्छी होती है, कई चीज में नहीं होती। जैसे कोटा के बहुत सारे पॉजिटिव पॉइंट्स हैं, पर कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं, जैसे कि पर्सनल अटेंशन नहीं मिल पाता, बैचेस में स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा होते हैं। तो इस पर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा भाई जिसमें मैं अलग अलग coaching को कंपेयर करूंगा भाई कि किसका क्या पॉजिटिव पॉइंट है, किसका क्या नेगेटिव पॉइंट है, ताकि भाई तुम लोग एक वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले पाओ और फिर पूरी जिंदगी रिग्रेट ना करो कि भाई मैंने एक गलत coaching ज्वाइन कर ली थी इसलिए मेरा I I T में सिलेक्शन नहीं हो पाया। और फिर मैं ठीक है, तो इस वीडियो को खत्म करने से पहले मैं बता देता हूँ, जैसे मैंने कहा था कि अगर फैकल्टीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, है ना, coaching से ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई कौन सी फैकल्टीज तुमको पढ़ाने वाली है। तो मान लो अगर तुमको जैसे मैंने कहा था तीन फैकल्टीज पढ़ा रही है, दो फैकल्टीज का तुम्हें अच्छे से समझ में आ रहा है, एक फैकल्टी में किसी भी कारण से तुम्हें समझ में नहीं आ रहा, दिक्कत हो रही है, तो भाई उस केस में क्या कर सकते हो, क्योंकि जरूरी नहीं है, इतना आसान नहीं होता coaching को स्विच मारना, चेंज करना। और जब तुम्हें दो फैकल्टीज का समझ में आ ही रहा है तो उस केस में क्या कर सकते हो, जिस भी सब्जेक्ट का तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है तो भाई आजकल बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज अवेलेबल हैं। मैंने जैसे क्या कंप्लीटली ऑनलाइन कोर्सेज पे डिपेंड नहीं करना, हमको हमारा प्रॉपर जो ऑफलाइन coaching होती है, जो कन्वेंशनल क्लासरूम सिस्टम है वो चाहिए, क्योंकि टीचर हमारा गाइड है, हमारा मॉरल सपोर्ट है। पर किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में एक सब्जेक्ट में दिक्कत आ रही है तो उस केस में भाई हम ऑनलाइन जितने भी सोर्सेस हैं, जो कोर्सेज अवेलेबल हैं, उनको रेफर कर सकते हैं। जिस भी चीज का हमें समझ में आए उस टीचर से भाई ऑनलाइन क्लासेस कर लो, या फिर कोई पर्टिकुलर टॉपिक टॉपिक समझ में नहीं आया तो उसकी अटेंड कर लो। और फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स में तो मैं कंप्लीटली सारे लेक्चर्स बना बना के डाल रहा हूँ। Already forty fifty percent lectures I I T J E NEET level के आ, मैं कवर कर चुका हूँ, जो फ्री मेरे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है। And these are the best quality lectures that you will find. इस तरह की टीचिंग सिर्फ भाई कोटा के टॉप लेवल के जो बैचेस होते हैं वहां पर ही मिलेगी तुम्हें। With that said, until next time.